हेलो, हाँ आहूजा आंटी, अंकित बात कर रहा हूँ। आंटी आपका छोटा लड़का पागल तो नहीं है? उसने पापा के कान के पास में ऐसा पटाखा फोड़ा है कि बहरे हो गए वो।
तुम्हें कुछ सुनाई दे रहा है?
पेड़ा पेड़ा खा तो लूंगा, लेकिन दिवाली तो चली गई। मैं छत से देख रहा था, उसने पटाखा जलाकर दूसरी मंजिल से नीचे फेंका, वो सीधा पापा के कान के पास आकर फटा। आप उसे बचाइए मत, उसने सबकी नाक में दम किया हुआ है। पापा का कान कैसे ठीक होगा अब? हेलो हेलो,
बेटा इन्हें तो कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है।
कोई बात नहीं, समोसा खा लेंगे। लेकिन अंकित बेटा एक बात ना गौर करने वाली है, इस साल दिवाली पे बहुत शांति थी, ना पटाखों का शोर, यहाँ तक कि लोगों की बात करने की आवाज नहीं आ रही थी। देख अभी भी नहीं आ रही है, क्योंकि आपको सुनाई नहीं दे रहा है। कल बहुत शोर था। क्या चोर था? कहाँ था? कुछ लेकर तो नहीं गया?
ये आदमी बेरा हो गया है, मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई। अरे सुन रहे हो? ओ, ओ।
मैं मामा से बात कर लेता हूँ। लेटा हूँ, लेकिन तू तो खड़ा है। आप मेरे होठ पढ़ रहे हो बेटा, अब तू जोर से नहीं बोलेगा तो मुझे होठ ही पढ़ने पड़ेंगे। शिट मैन, शिट मैन, टट्टी आदमी, टट्टी आदमी बोल रहा है। ये मुझे टट्टी आदमी बोल रहा है।
तेरे मामा हमारे घर के कागज की फोटोकॉपी कराने गए थे कल, अभी तक नहीं आए।
नमस्ते अंकल। और बेंचो। हेलो एवरीवन। ले बंछोड़ दास और समीर भी आ गए। आंटी एक गिलास पानी पिलाना। रात के नुकसान से उभर गया। चुप, अंकल के सामने मत बोल। बोल लो भाई, वैसे भी उनको कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। किसी बेवकूफ लड़के ने उनके कान के पास में पटाखा फोड़ दिया है, अब वो सुन नहीं पा रहे हैं। हैं? आवाज आ रही है? क्या कह रहा है? जोर से बोल। बेंचो गाली दे रहा है ये, गाली। सुन नहीं सकते लेकिन होठ पढ़ सकते हैं। हाँ अंकल, होठ पढ़ लेते हो? अंकित बेटा होठ पढ़ सकता हूँ, दांत नहीं। इसके बस दांत ऊपर नीचे हो रहे हैं। मेरा हो गया, उल्टा मेरा हो गया, उल्टा मेरा हो गया। ओ तमीज से। कमीज, कमीज तो अच्छी है दोनों की। इनको तो ये भी सुनाई नहीं देगा कि कल तो तीन पत्ती में होठ पढ़ सकते हैं। इनको तो ये भी सुनाई नहीं देगा कि कल तो तीन पत्ती में आठ हजार रुपये हार गया। और पता भी नहीं चलना चाहिए वरना मेरी पॉकेट मनी बंद हो जाएगी। हाँ पापा, इस महीने की पॉकेट मनी दो ना। पॉकेट मनी? कल ही तो दिए थे दो हजार रुपये, कहाँ उड़ा दिए? कल तीन रोटी में हार गया, हाई कार्ड पर खेल रहा था, अगले के पास थी ट्रेल, सात सौ रुपये लगा के गोटे हो गए फेल। तो मुझे सुनना ही नहीं है, उस दिन बहुत चौड़ा हो रहा था, उसको उसकी औकात बताना बहुत जरूरी है। बेटा असल जिंदगी में पीठ पीछे से चौड़ा वही होता है जो असल जिंदगी में कुबड़ा हो। क्या हो? ना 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 ना, कमेंटा विच गल नहीं कटनी। और फेसबुक पर गाली देकर क्या सुधर जाएगा वो? नहीं नहीं नहीं, मुझे अगले चौबीस घंटे में उसका माफीनामा और उसके घर के कागज चाहिए। क्या चाहिए?
क्या हुआ मामा? क्या बताऊं भांजे, ये वसूली के धंधे में आजकल बहुत धोखेबाजी हो रही है। लगता है बहुत बिजी हो आजकल। अरे जीजा जी आप यहाँ खड़े हो, कुछ बोले नहीं और तुमने कुछ बताया नहीं। अरे कोई बात नहीं जीजा जी, मैं बैंक में धोखेबाजी की बात कर रहा था, वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब ठीक है। धीरे बोलो यार, तुम्हारे होठ देख रहा हूँ। क्या मतलब? अरे होठ तुम्हारे, आज वही देखकर काम चलाऊंगा। अरे बेटा तेरी माँ कहाँ है? इधर इधर देखकर बात करो, होठ दिखाओ तुम्हारे। ए दीदी, अरे क्या हो गया है जीजा जी को?
बहरे हो गए हैं।
एक पागल ने इनके कान के पास में पटाखा फोड़ दिया, तब से सुन नहीं पा रहे हैं, लेकिन होठ पढ़ पा रहे हैं।
तू तो कह रहा था कि इस साल इलेक्शन लड़ूंगा।
अरे दीदी, हनीमून और इलेक्शन में उम्मीदवार का खड़ा होना बहुत जरूरी है, वैसे तुम नहीं समझोगी। और वैसे भी आजकल धंधे में बहुत धोखेबाजी हो रही है। सही है, मोहब्बत और धंधे में धोखेबाजी होती ही है। वो फर्जी प्यार होता होगा तेरे वाला, oh, असली मोहब्बत में धोखेबाजी नहीं होती है।
सही मोहब्बत में आंखें गीली होती है और फर्जी मोहब्बत में अंडरवेयर।
ये लोग इतनी धीमी आवाज में क्यों बात कर रहे हैं? होठ पढ़ने की कोशिश करता हूँ। थोड़ा सा तेज बोलो यार, कुछ समझ ही नहीं आ रहा। तेज बोलकर क्या होगा बेरेला। लेकिन मामा, आप कौन से धोखेबाजी की बात कर रहे थे? बेटा मेरा इतना साल का वसूली का धंधा है ना, लेकिन इस साल मुझसे चूक हो गई। क्या बोला? चूक? छी छी, कितनी गंदी भाषा यूज कर रहे हैं बच्चों के सामने। क्या हुआ? बेटा कल मैं एक बंदे से पैसे वसूलने उसके घर गया, उसने मुझे चैलेंज किया कि मुझे तीन पत्ती में हरा और अपने सारे पैसे ले जा। तो अपन पांच रुपए की बूट डालने वाले इंसान और कभी कभी तो नए बिना डाले भी बोल देते हैं कि डाल दी, लेकिन उन कमीनों की बूट बेटा पांच सौ रुपए से शुरू होती है। बूट बूट के चक्कर में मेरा संदूक हो गया और जब खाली। फिर मेरे पास कलर सीक्वेंस था, गुलाम बेगम बादशाह। वाह। तो मैंने कुछ पेपर गिरवी रख दिए, ये सोचकर कि वसूली के पैसे तो वापस आ ही जाएंगे, लेकिन उस कमीने के इक्के की ट्रेल निकली। ओ तेरी। एक बात तो मैंने सीख ली है कि जीवन में लालच उतना यूजलेस है जितना केबीसी में जोड़ीदार वाली लाइफलाइन। साला दलदल में घुसाएगी। पहली बार मैं तीन पत्ती में हारा, लेकिन मुझे पता है उसने चीटिंग करी है। लेकिन मामा, आपने पेपर कौन से गिरवी रखे?
टीटू, तूने हमारे घर के कागज की फोटोकॉपी करा दी थी?
ए दीदी, वो चाय पिलाना जरा।
मामा। बेटा पता नहीं मैं कौन से जोश में था, तेरी कसम मैं जीत रहा था, लेकिन उसने चीटिंग करी है। कोई बात नहीं, तू मेरे साथ रहेगा। जब अपने धोखा देते हैं ना तो दोस्त जगह देते हैं। सुन बे कोमोलिका, अगर फालतू की भड़काऊ बातें करी ना तो तेरी पैरों की कटोरा निकाल कर उसमें सूप पिलाऊंगा। क्या पिलाऊंगा? लगता है काफी मजेदार बातें हो रही है। देखो इनको कैसे हंस रहे हैं। अरे रोड पर आ गए हैं, घर बिक गया है। अब इसी मफलर का फंदा बनाकर अपनी टांगों के बीच में घिसना। क्या घिसना? घिसना घिसना, ओ घिसना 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 घिसना।
घिसना घिसना घिसना।
इस टाइम कौन पटाखे फोड़ता है बे? तेरे बाप की शादी है क्या? साला फालतू का पैसा लोगों को चैन से जीने भी नहीं देता। मन तो करता है कि इनको इन्हीं के रॉकेट से बांध दूं। कैसे हंस रहे बेटा तू बता इनको, मेरी तो हिम्मत नहीं है। मैं कैसे बताऊं, इनका घर बिका है। इतनी बड़ी बात मैं कैसे बताऊं? किसका घर बिका है? हमारा घर बिका है, ये घर बिका है। क्या फायदा, सुनाई तो देगा नहीं इनको। घर बिक गया कैसे? आपको सुनाई दे रहा है? हाँ हाँ, किसका घर बिक गया? अंकल आप सुन पा रहे हो? हाँ, किसका घर बिका है? Can you listen really? हाँ, किसका घर बिका है?
आप सुनने लगे?
अरे हाँ बहरी औरत, अपनी कान का इलाज करा।
ओके।
किसका घर बिका है? अच्छा तो ये बताओ कि ये कौन सा गाना है? आप सुनने लगे कि एक ही बात पूछ रहे हो कब से, किसका घर बिका है? अरे किसी का घर नहीं बिका है, मैं मजाक कर रहा था। इस तरह का मजाक? मैं वही सोचूं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, तुम ऐसा कर ही नहीं सकते हो। देखा दीदी, घर बिकने के नाम पर कैसे सुनने लगे।
मजाक करने की आदत तेरी गई नहीं अभी तक, शरारती।
जो दर्द मिला अपनों से मिला, गैरों से शिकायत कौन करे।